गाइस कुछ दिन पहले मैं आप लोगों के साथ शेयर किया था Realme Narzo 50 series के बारे में। तब बताया था Realme Narzo 50 series का जो स्मार्टफोन है बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाला है। फाइनली गाइस Realme की तरफ से कंफर्म हो चुका है, Realme ने बहुत ही जल्द इंडिया पर लॉन्च करने वाला है उसका Realme Narzo 50 series का दो स्मार्टफोन। अभी बताया जा रहा है Realme Narzo 50 series का दो स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है। एक रहने वाला है Realme Narzo 50A और दूसरा जो स्मार्टफोन रहने वाला है Realme Narzo series में एक नया मॉडल रहने वाला है। अभी तक Narzo series में ये मॉडल लॉन्च नहीं हुआ है, जिसका नाम रहने वाला है Realme Narzo 50i। Realme Narzo 50A के बारे में मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं डिस्क्रिप्शन पर लिंक डाल दूंगा, वहां पर जाकर आप चेकआउट कर लेना Realme Narzo 50A के अंदर क्या खास स्पेसिफिकेशन रहने वाला है। ऐसे भी Realme Narzo 50 series 24 सितंबर को इंडिया पर लॉन्च होने वाला है। तो आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ Realme Narzo 50i के अंदर क्या खास स्पेसिफिकेशन रहने वाला है, स्मार्टफोन का प्राइस इंडिया में कितना रहेगा और स्मार्टफोन को क्या आपको परचेस करना चाहिए कि नहीं, ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखते रहिए। हेलो गाइस, मैं हूं संजॉय, आप देख रहे हैं Mr. Sanjoy YouTube channel. स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना। आज का वीडियो का लाइक का जो टारगेट रखते हैं 200 लाइक, उम्मीद करते हैं आप लोग पूरे कर दोगे। पहला बात किया जाए स्मार्टफोन की डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से, क्योंकि गाइस एक स्मार्टफोन का डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे ये जो स्मार्टफोन आने वाला है पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ, स्मार्टफोन के पीछे की तरफ आपको लाइन बार का डिज़ाइन देखने को मिल जाएगा जो काफ़ी अच्छा खासा और खूबसूरत भी रहने वाला है। और पीछे की तरफ रहने वाला है dual camera setup, LED flash और फिंगरप्रिंट सेंसर। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए तो स्मार्टफोन आने वाला है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ। डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन रहने वाला है काफ़ी छोटा है। स्मार्टफोन का जो डिज़ाइन रहने वाला है काफ़ी अच्छा खासा एक प्रीमियम लुक के साथ स्मार्टफोन आने वाला है। इसके बाद बात किया जाए स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में, ये जो स्मार्टफोन आने वाला है 6.51 इंच HD plus display के साथ, उसी के साथ यहाँ पर रहने वाला है वाटर ड्रॉप नॉच। नॉर्मल सा 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ स्मार्टफोन आने वाला है। और देखा जाए दोस्तों जिस प्राइस में आने वाला है उसी प्राइस में ठीक ठाक डिस्प्ले यहाँ पर प्रेजेंट करने वाला है। इसके बाद बात किया जाए स्मार्टफोन की चिपसेट के बारे में, नार्जो सीरीज में क्या होता है दोस्तों, जो चिपसेट मिलता है वो बहुत ही पावरफुल मिलता है। Realme Narzo 50i ये जो स्मार्टफोन आने वाला है MediaTek की तरफ से G85 chipset के साथ। G85 chipset कितना पावरफुल चिपसेट है आप सभी लोग को पता है। ये जो चिपसेट है एक ऑक्टा कोर चिपसेट है, 12 नैनोमीटर पर बना हुआ है और इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है वो है 2 गीगाहर्ट्ज़ में। क्योंकि गैस स्मार्टफोन के अंदर आप BGMI, Free Fire, Call of Duty आप लो सेटिंग में बहुत ही आसानी से खेल पाओगे, कुछ भी दिक्कत वगैरह नहीं आने वाला है। अगर आप डे टू लाइट या नॉर्मल यूज में यूज करना चाहते हो तो बहुत ही आसानी से अगले 2 साल या 3 साल तक यूज कर सकते हो, कुछ भी दिक्कत वगैरह नहीं आने वाला है। क्योंकि गाइस Realme Narzo 50i के अंदर जो परफॉर्मेंस मिलेगा काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्मेंस लेकर दोस्तों कुछ भी परेशानी वगैरह नहीं आने वाला है। इसके बाद बात करें स्मार्टफोन की कैमरा के बारे में, ये जो स्मार्टफोन आने वाला है पीछे की तरफ डुअल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है 13 मेगापिक्सल, उसी के साथ 2 मेगापिक्सल जो रहने वाला है डेप्थ सेंसर के लिए, और इसका जो सेल्फी कैमरा रहने वाला है 8 मेगापिक्सल।
कैमरा के मामले में देखा जाए तो स्मार्टफोन ठीक ठाक रहने वाला है, इतना पावरफुल नहीं रहने वाला है। देखा जाए तो ठीक ठाक कैमरा परफॉर्मेंस स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद बात किया जाए स्मार्टफोन की स्टोरेज वेरिएंट के बारे में, ये सुनने को आ रहा है Realme Narzo 50i ये जो स्मार्टफोन है गाइस दो वेरिएंट स्टोरेज के साथ आने वाला है। बेस वेरिएंट रहने वाला है three G B thirty two G वाला वेरिएंट और four G B sixty four G वाला वेरिएंट रहने वाला है। उसी के साथ ये जो स्मार्टफोन आने वाला है L P D D R four X RAM के साथ और यहाँ पर जो स्टोरेज टाइप रहने वाला है U F S two point one, क्योंकि गाइस स्मार्टफोन के अंदर रैम का स्पीड और स्टोरेज का स्पीड काफ़ी अच्छा खासा मिल जाएगा। इसके बाद बात किया जाए स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में, ये जो स्मार्टफोन आने वाला है सिक्स थाउजेंड एम एच बैटरी के साथ, लेकिन कितना वाट का चार्जर के साथ स्मार्टफोन आने वाला है इसके बारे में कुछ भी अपडेट वगैरह नहीं आया है। मुझे लगता है जो स्मार्टफोन है इनबॉक्स टेन वाट का चार्जर के साथ आने वाला है और एटीन वाट का चार्जर को सपोर्ट करने वाला है। अगर बात किया जाए बैटरी बैकअप के बारे में, ट्वेल्व नैनोमीटर का chipset, H D plus display यहाँ पर रहने वाला है। अब मान के चल सकते हो एक दिन तक तो आराम से निकल जाएगा। बैटरी बैकअप स्मार्टफोन के अंदर काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। इसके बाद बात कर लेते हैं स्मार्टफोन का प्राइस इंडिया में कितना रहने वाला है। गैस देखा जाए तो जो स्पेसिफिकेशन प्रेजेंट कर रहे हैं इसका प्राइस रहना चाहिए एट थाउजेंड रुपीज़ के अंदर बेस वेरिएंट का, जो three G B thirty two G वाला वेरिएंट और four G B sixty four G वाला वेरिएंट का प्राइस रहना चाहिए नाइन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर। अगर दोस्तों इस प्राइस में स्मार्टफोन लॉन्च होता है तो काफ़ी किलर स्मार्टफोन रहने वाला है। अभी के टाइम में देखा जाए तो इस प्राइस में गैस एट थाउजेंड रुपीज़ से लेकर नाइन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर बहुत सारा स्मार्टफोन है। मुझे लगता है बहुत सारा स्मार्टफोन के साथ स्मार्टफोन कड़ी से कड़ी टक्कर देने वाला है और काफ़ी अच्छा खासा स्मार्टफोन रहने वाला है। ऐसे भी गैस ट्वेंटी फोर सितंबर को ये जो स्मार्टफोन है इंडिया पर लॉन्च होने वाला है, क्योंकि गैस बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाला है। मैं कोशिश करूंगा इसका अनबॉक्सिंग और tips and trick, gaming review सब कुछ लेकर आने के लिए। इसके लिए आप लोगों की सपोर्ट चाहिए, आप लोगों की प्यार चाहिए, क्योंकि गैस आप सब्सक्राइब करके रखो और नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करके रखना, क्योंकि गैस जब मैं Realme Narzo 50i का जब मैं रिव्यू करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। गैस ये था कुछ इन्फॉर्मेशन Realme Narzo 50i के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारा डाउट क्लियर करा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, take care friends.